नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। और अभी मैं मौजूद हूँ उत्तर प्रदेश राज्य के चंदौली ज़िले में, और चंदौली ज़िले में ही एक गांव है जिसका नाम है हेत्तमपुर। यह देखा जाए तो चंदौली मुख्यालय से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर हेत्तमपुर गांव में यह जो किला आप देख पा रहे हैं जो कि मौजूद है। और इस किले का नाम है, एक तरह से देखा जाए तो बहुत से लोग इसे भुलैनी कोर्ट के नाम से भी जानते हैं और हेत्तमपुर फोर्ट के नाम से भी। ये देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत यह नज़ारा है। वर्तमान समय में देखा जाए तो यह जो किला है यह पूरी तरह से खंडहर हो चुका है, जैसा कि आप सामने देख पा रहे होंगे। ये देख रहे हैं। और इस किले की सबसे ख़ास बात यह है कि गांव के लोग के द्वारा ऐसा कहा जाता है कि इस किले में एक बारात रुका हुआ था और इसी किले के नीचे एक सुरंग गुफा है, जो कि बहुत से लोग हैं जो कि रात के समय इस किले में विश्राम कर रहे थे। और आज तक जो बाराती लोग इस किले में ठहरे हुए थे, जिस गुफा में ठहरे हुए थे, आज तक उन लोगों का मालूम नहीं चला कि आखिर वो लोग कहाँ गए। और वर्तमान समय में देखा जाए तो जो किले के अंदर जो सुरंग है उसे भी बंद कर दिया गया है। और यह जो किला है यह भारतीय पुरातत्व विभाग के संरक्षण में है। ये देख रहे हैं, इस किले की बनावट शैली बहुत ही खूबसूरत है। और जैसा कि मैं बता रहा था, यह जो किला यह पूरी तरह से वर्तमान समय में खंडहर हो चुका है। और सामने आप देख पा रहे होंगे ये है किले का बाहरी दीवार, जो कि चारों तरफ से ये देख रहे हैं इस प्रकार का दीवार था, लेकिन सामने आप देख पा रहे होंगे जो दीवार है वह गिर चुका है। ये देख रहे हैं। और पहले देखा है तो इस किले में आप सामने देख पा रहे होंगे जो कि दो दरवाज़ा है, पहले नहीं लगा हुआ था, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो कि स्थानीय लोग हैं जो कि इस किले के ऊपर भी चढ़ जाते थे, जिसकी वजह से देखा है तो ये पूरी तरह से, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, पूरी तरह से यह जर्जर हो चुका है, खंडहर हो चुका है, जिससे दुर्घटना घटने का डर था। तो इसीलिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो कि दरवाज़ा लगा दिया गया है। और जो सुरंग के बारे में बात किया जाए तो पहले देखिए इस साइड से एक रास्ता था, लेकिन वर्तमान समय में देखा जाए तो बहुत से लोग सुरंग के पास भी जाते थे, तो उसे देखते हुए ये देख रहे हैं इस साइड से एक रास्ता था जो कि सुरंग में जाने के लिए, लेकिन यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे जो कि दरवाज़ा लगाकर इसे बंद कर दिया गया है। ये देख रहे हैं, ये है अंदर का नज़ारा कुछ इस प्रकार।
और सबसे ख़ास बात ये देख पा रहे होंगे जो कि ये देख रहे हैं पत्थर, जो पत्थर से ये पूरा जो छत बनाया गया है, लगभग यह देखा है तो 10 फीट से भी लंबा यह पत्थर, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और आगे बढ़ने के बाद यहाँ पर आप एक दीवार देख रहे हैं। दीवार इसलिए बनाया गया है कि सामने आप देख पा रहे होंगे जो कि दो पत्थर है वो बीच से जो है टूट गया है। और ऐसे ही देखा जाए तो एक पत्थर वहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे जो कि दो भागों में बढ़ चुका है। और ये है अंदर का दृश्य कुछ इस प्रकार, ये देख रहे हैं। ये देखिए सामने लिखा हुआ है स्टोर रूम। और इस किले का ये पिलर देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत नक्काशी किया गया है पत्थरों से, ये देख रहे हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि यह मेरा एक छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा।